हे एवरीवन, देखिए अभी हमारे पास में दो प्रीलिम्स के एग्जाम्स आ गए हैं, Bihar का और मध्य प्रदेश का, जो होने वाले हैं अपकमिंग एग्जाम्स में। ये दो स्टेट है हमारे सामने। अगर हम लॉ के सब्जेक्ट की बात करें तो कुछ सब्जेक्ट इन दोनों ही स्टेट में कॉमन है और कुछ बच्चे दोनों ही दे रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग जो सब्जेक्ट कॉमन है उसको एक साथ डिस्कस करेंगे और जो सब्जेक्ट इनमें अलग-अलग है उसको अलग-अलग डिस्कस करेंगे। सबसे पहला सब्जेक्ट लॉ में जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, वो इन दोनों में ही कॉमन है। तो हम लोग यहाँ पे CONSTITUTION के एक एक टॉपिक को उठाएँगे, उसके क्विक रिवीजन, जल्दी जल्दी कुछ जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उसको यहाँ पे डिस्कस करेंगे और उसके बाद उससे रिलेटेड एमसीक्यू को भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए CONSTITUTION को शुरू करते हैं। इसमें आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक PREAMBLE, जिससे हमारा CONSTITUTION स्टार्ट होता है। PREAMBLE का क्या मतलब होता है? तो देखिए जो PREAMBLE वर्ड है वो लैटिन वर्ड से डिराइव्ड हुआ है प्रेम्बुलस, जिसका मतलब होता है गोइंग बिफोर। एक सिंपल एग्जांपल से समझ लीजिए कि जब आप कोई बुक उठाते हैं और तो बुक में आप सबसे पहले सबसे आगे जो देखते हैं वो प्रीफेस देखते हैं। प्रीफेस क्या होता है? वो बुक किस चीज के बारे में है, उस बुक का क्या पर्पज है, क्या ऑब्जेक्टिव है, वो वहाँ प्रीफेस में बताया जाता है जिस चीज के बारे में वो बुक है। ऐसे ही हमारा PREAMBLE है जो, जिसको आप कह सकते हैं कि ये इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट है CONSTITUTION का, और ये बताता है कि हम इस CONSTITUTION का क्या गोल है, क्या ऑब्जेक्टिव है, ये आइडियल्स एंड एस्पिरेशंस को कंटेन किया है, and it is a key to open the mind of the framers of the CONSTITUTION and it aids the legal interpretation of the CONSTITUTION. ये है हमारा पूरा का पूरा PREAMBLE। अगर आप PREAMBLE को पढ़ेंगे तो ये यू जो जिस वर्ड से ओपन होता है वो है we the people of India. इसका मतलब है कि जो हमारा CONSTITUTION है वो जो डेडिकेट किया गया है वो हम लोगों को किया गया है और ये जो CONSTITUTION है वो लोगों के द्वारा ही बनाया गया है। इसमें देखिए फिर है कि having solemnly resolved to constitute India into a, ये जो फाइव वर्ड्स हैं ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका सीक्वेंस भी पूछ लेता है एग्जाम में। तो आप sovereign socialist secular democratic republic इसको आप जरूर से याद करें। And to secure to all its citizen, ये जो है ये सिटीजन्स के बारे में यहाँ पे PREAMBLE में जो है बात कही गई है। और फिर यहाँ पे है कि ये क्या क्या सिक्योर करता है, तो देखिए ये जस्टिस, लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी है। तो आपको अगर ये वाला सीक्वेंस याद करने में दिक्कत होती है तो मैं इसके लिए आपको एक शॉर्टकट, एक ट्रिक बता देती हूँ, आप जिससे याद कर सकते हैं इसको। वो है कि जाओ लेके एक फैंसी ड्रेस। ये जाओ का जे का मतलब हो गया जस्टिस, एल का लिबर्टी, एक का इक्वालिटी, एफ से हो गया फ्रेटर्निटी और डी का हो गया डिग्निटी, आप इससे ये जो है एक शॉर्टकट बना सकते हैं कि अगर आपको ये सीक्वेंस भूल जाता है तो। और जस्टिस क्या सिक्योर करता है? Social, economic, political, liberty, thought, expression, belief, faith and worship, equality, status और अपॉर्चुनिटी का। इसके बाद देखिए है कि जो डिग्निटी वर्ड यूज किया गया है वो इंडिविजुअल के लिए किया गया है और यूनिटी और इंटीग्रिटी जो है वो नेशन के लिए यूज किया गया है। और हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने 26 नवंबर 1949, ये डेट आप बिल्कुल याद रखेंगे, उस दिन अडॉप्ट किया और इनेक्ट किया CONSTITUTION को। अडॉप्ट और इनेक्ट ये वर्ड यहाँ पे यूज किया गया है और हमारा CONSTITUTION जबकि फोर्स में आया था 26 जनवरी 1950 को। दूसरी चीज है कि अगर PREAMBLE या CONSTITUTION के अदर प्रोविजन के बीच में अगर कॉन्फ्लिक्ट होती है तो कौन प्रिवेल करेगा? तो देखिए जो अदर प्रोविजन है वो प्रिवेल करेंगे। हालाँकि जब एम्बिग्यूटी की केस होगी तो वहाँ पे PREAMBLE को जरूर यूज किया जाएगा इंटरप्रिटेशन के लिए। उसके बाद आता है कि PREAMBLE जो है वो बाकी के ऑपरेटिव पार्ट को अडॉप्ट करने के बाद लास्ट में अडॉप्ट किया गया था कंफर्मिटी के लिए, ताकि वो बाकी प्रोविजन के साथ कंफर्मिटी में है कि नहीं है, इसलिए इसको बाद में अडॉप्ट किया गया था। अब आ जाते हैं हम PREAMBLE के ड्राफ्ट पे कि PREAMBLE की हिस्ट्री क्या रही है। तो देखिए ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन मूव कराया गया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जवाहरलाल, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा 13 दिसंबर 1946 को। इस रेजोल्यूशन में कुछ बेसिक एस्पिरेशंस थे और इसी रेजोल्यूशन को अडॉप्ट किया गया 22 जनवरी 1947 को, जिसको आज हम अपने PREAMBLE के रूप में देखते हैं। अब बात आती है कि क्या PREAMBLE हमारे CONSTITUTION का पार्ट है कि नहीं है। तो देखिए जनरली PREAMBLE को CONSTITUTION का पार्ट नहीं माना गया था और यही सेम चीज बेरुबारी के केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि PREAMBLE CONSTITUTION का पार्ट नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ही अपने ही डिसीजन को रिवर्स कर दिया Kesavananda Bharati versus state of Kerala के केस में, जहाँ पे उन्होंने कहा कि PREAMBLE CONSTITUTION का पार्ट है। और union of India versus LIC के केस में भी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कहा गया कि PREAMBLE is an integral part of constitution. Part के बाद बात आती है कि क्या PREAMBLE को अमेंड किया जा सकता है कि नहीं। तो केशवानंदा का भारती का जो केस है ये इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो जजमेंट 24 अप्रैल 1973 को आया था, जहाँ पे 13 जजेस की बेंच थी और जस्टिस सिकरी जो है वो चीफ जस्टिस थे। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने मेजॉरिटी के साथ हेल्ड किया कि PREAMBLE को अमेंड किया जा सकता है, लेकिन पार्लियामेंट के पास आर्टिकल 368 में अनलिमिटेड पावर्स नहीं है और वो इसकी बेसिक स्ट्रक्चर को अमेंड नहीं कर सकती है। बेसिक फीचर क्या है हमारे CONSTITUTION के? तो देखिए वो सुप्रीमेसी है, PREAMBLE, PREAMBLE खुद एक बेसिक स्ट्रक्चर फॉर्म करता है, republican and democratic form of government, secular character, separation of power and federal character of the constitution.
तो अब बात आ, आ जाती है कि क्या PREAMBLE हमारा अमेंड हुआ है, तो हाँ, हमारा PREAMBLE एक ही बार आज तक अमेंड किया गया है, जो कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट से अमेंड हुआ था और जिससे थ्री वर्ड्स PREAMBLE में ऐड किए गए थे। फर्स्ट पैरा में सोशलिस्ट और सेक्युलर वर्ड ऐड किया गया था और फिफ्थ पैरा में इंटीग्रिटी वर्ड को ऐड किया गया था। नेक्स्ट वीडियो में हम और भी आ, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लेके आएँगे, कुछ और टॉपिक्स के ऊपर CONSTITUTION से रिलेटेड। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.